एन्नेच हाईवे नमर 19 पर पलवल मतरा से दिल्ली के तरज पर बना दा बेकरी हाउस का रिवन काट कर उतगाटन किया गया भाजपा युवा मोर्चार रास्टेस सचीव गौरब गौतम मुख्य अतिती के तौर पर मौजूद रहे पपन प्लाजा का ही हिस्सा है दा बेकरी ह इसी के साथ साथ बेकरी हाउस में आपको मिलेंगे सभी तरह के आइटम्स जैसे केक, पेस्ट्री, सैंडवीच, चॉकलेट फ्लेवर केक, डेकोरेटिव बकेट्स, पपन प्लाजा होटल के संचालक अमन शर्मा ने बताया कि जनता के लिए एक बहतरीन और आरम दाइक सिट स्काइडाइन और दाक कबाना पपन प्लाजा जैसे शांदार होटल खूलने के बाद अब पलवल की जनता को बाहर जाना नहीं होगा, खुले आस्मान के नीचे खाना खाने का लुप्ट आपको दस काईडाइन में मिलेगा, नाइट पार्टी के लिए दाक कबाना का इंप्रेशन के लिए तथा गिफ्ट डेकोरेशन अब आपके लिए दबेकरी हाउस खुल चुका है दबेकरी हाउस आएं और डेकोरेटीव बकेट्स के साथ स्वाधिस्ट भुजन का लाव उठाएं हमने स्काइड साथ किया था तो उसके जरिये भी हम नारा यही प्रैस्ता के पालवर को कुछ नया दे और बेगवी के जरिये भी हम यही चाहते हैं कि लोगों को नई पेस्ट्रीज, कुकीज, बिस्किट्स नमके इन सब कुछ हम अपने लिए पर इन हाउस हैं साथ में हमने कै सोच तो ही है कि परवल में जो लोग सब पईदाबात की तरह आफ वाफते हैं तो उन्हें यही पर सब चीजें अवले पर हो जाए तो हम अपने नए ने दमाखों के जरिये यही चाहें कि परवल को पमेशा बुछ नहा दे तरह होंगा थेंक यू देकि हम लोगोंने अपना एक नहीं लॉंच किया है ता बेखाउस के नाम से हम लोग कंप्लीट बेकरी कम कैपी माइं हमने लॉंचिंग किया तो हम लोग वास सारा बेकरी प्रोडम्स एक छोटा कैपे भी इसी के अंदर है इसके अंदर आपको बोस सारी ऐसी ए तो कस्तोर बताएगा हमने अपनी दरव से बेस्ट एफट्स किये हैं हम लोगोंने पल्वर को एक इसा बेकरी के देने की कोशिश किया जिसकी आपर रिक्वाइर हो थी इसके पिझे सिव शामबाबा की किरपा है जूसरा कुछ भी लें है तो हम बहुत अच्छा नहां हम अगर किसी को कोई वी फिडबैक हमें देना हो तो हमें जरूर देए तेंक यू सुठ